Welcome back. आज के इस video में हम जानेंगे coupling क्या होता है, उसके कितने प्रकार होते हैं और उसका कहाँ-कहाँ इस्तेमाल किया जाता है। Coupling is used to transfer motion from drive shaft to driven shaft. Coupling एक ऐसा साधन है जो दो शाफ्टों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है, जिसमें पहले शाफ्ट को मतलब जो शाफ्ट को घुमाता है उसे ड्राइविंग शाफ्ट और दूसरे शाफ्ट को ड्रिवन शाफ्ट कहते हैं। हालांकि शाफ्ट और coupling को देखकर दिमाग में अक्सर ये सवाल उठता है कि हम दो शाफ्टों को जोड़ने के लिए coupling का इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्यों ना इसके जगह हम वेल्डिंग कर दें। वेल्डिंग जॉइंट भी तो अच्छे होते हैं, मजबूत होते हैं, पर हम ऐसा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि यदि हम दो शाफ्टों में वेल्डिंग करते हैं तो जितना पावर या फोर्स ट्रांसमिट होना चाहिए वो फोर्स और पावर ट्रांसमिट नहीं हो पाता। इसके अलावा दोनों शाफ्टों के मिस अलाइन होने का भी खतरा बना रहता है, मतलब कभी भी शाफ्ट ज़्यादा वाइब्रेशन झेल नहीं सकता, शाफ्ट मिस अलाइन हो सकते हैं, टूटने का भी डर हो सकता है, कुछ खतरे के चांसेस बढ़ सकते हैं। और coupling लगाने से हमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिलता है कि वाइब्रेशन झेल सकता है और इन सब को मतलब जो दो शाफ्ट होते हैं इनको कभी भी हम अलग कर सकते हैं बिना किसी मतलब बिना किसी नुकसान के, मतलब हमारा शाफ्ट ख़राब नहीं होता। जबकि वेल्डिंग में ऐसा नहीं है। वेल्डिंग में अगर आप दो शाफ्टों को एक बार वेल्ड कर देंगे और उन्हें अलग-अलग करेंगे तो दोबारा में शाफ्ट का नुकसान हो सकता है जब उन्हें मतलब एक शाफ्ट से आप दूसरे शाफ्ट को अलग करेंगे।
Coupling को सिस्टम के अलाइनमेंट एक्यूरेसी और टार्क रिक्वायरमेंट के आधार पर बांटते हैं। हालांकि हर coupling का फ़ायदा और नुकसान दोनों ही है, इसलिए यह जानना बहुत ज़रूरी है कि किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन में कौन सा coupling लगाना है और कौन सा नहीं। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखकर coupling को तीन भागों में बांटा गया है और इन्हीं तीनों भागों के बारे में हम इस video में विस्तार से चर्चा करेंगे। वैसे तो coupling कई प्रकार के होते हैं, लेकिन यहाँ हम उनको तीन भागों में बांटेंगे जिनके अंतर्गत सारे coupling आते हैं। इनके तीन टाइप्स, rigid coupling, दूसरा flexible coupling, तीसरा fluide coupling है। तो पहले rigid coupling के बारे में जान लेते हैं। rigid coupling मुख्यतः वहां प्रयोग किए जाते हैं जहां दो शाफ्ट एक दूसरे के बिल्कुल कोएक्सियल हो। rigid coupling में ड्राइव शाफ्ट और ड्रिवन शाफ्ट के बीच ना तो एक्सियल मोमेंट अलाउ करता है और ना ही रेडियल, मतलब कि rigid coupling से कपल करने के बाद शाफ्ट का मोशन रेडियल या एक्सियल में नहीं जा सकता। आप एक उदाहरण से समझ सकते हैं कि rigid coupling द्वारा जब दो शाफ्टों को प्रॉपरली अलाइनमेंट करने के बाद कनेक्ट करके रोटेट कराते हैं तो रोटेट कराने पर ऐसे मूव करता है जैसे कोई सिंगल शाफ्ट मतलब प्ले कर रहा हो, चल रहा हो। अगर हम बात करें rigid coupling के अंतर्गत आने वाले coupling के बारे में तो उनमें बहुत सारे coupling हैं, जिनमें कुछ मुख्य नाम इस प्रकार हैं: muff coupling, फ्लैंज्ड coupling और स्प्लिट coupling.
इसके बाद coupling टाइप में दूसरे नंबर पर है flexible coupling. जैसा कि आपको पता है, flexible का मतलब लचीला होता है, मतलब नाम से स्पष्ट है कि इस टाइप के coupling में लचीलापन होगा। इन coupling का डिज़ाइन ही ऐसा किया जाता है कि ये थोड़ा बहुत दो शाफ्टों के मिस अलाइन होने पर भी रेडियल एक्सियल डिस्प्लेसमेंट और एंगुलर मूवमेंट को अलाउ करते हैं। यानी कि शाफ्ट अगर थोड़ा बहुत रेडियल या एक्सियल में मिस अलाइन है, इसके बावजूद भी यह coupling आसानी से शाफ्ट को टार्क ट्रांसमिट करता है। इस टाइप के coupling स्वयं को फ्लेक्स करके एक रोटर से दूसरे रोटर तक टार्क और स्पीड में आने वाले फ्लैक्चुएशन को यानी उतार चढ़ाव को आसानी से झेल लेता है और स्पीड एंड टॉर्क को स्मूथली ट्रांसमिट करने के लिए हेल्पफुल होता है। इसके साथ ही flexible coupling शॉक लोड या वाइब्रेशन को भी सहने के लिए ज़्यादा कैपेबल होते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें flexible coupling के उपयोग की, तो rigid coupling की अपेक्षा मैक्सिमम flexible coupling का ही यूज़ किया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें flexible coupling के अंतर्गत आने वाले और मोस्टली यूज़ किए जाने वाले coupling के बारे में, तो उनके नाम कुछ इस प्रकार हैं, जैसे जॉ coupling, जिसे स्पाइडर या लव जॉय coupling भी कहते हैं, pin bush coupling, gear coupling, grid coupling और टायर coupling. flexible coupling में और भी बहुत से प्रकार हैं। आगे की video में एक flexible coupling के ऊपर ही details video upload कर दूंगा। इसके बाद हम चलते हैं तीसरे नंबर की तरफ, यानी fluid coupling की तरफ। Fluid coupling, जैसा कि इस coupling का भी नाम से ही पता चल रहा है कि इस coupling का रिलेशन फ्लूइड से है। इस coupling में पावर ट्रांसमिशन के लिए फ्लूइड का इस्तेमाल किया जाता है। इस coupling में एक हाउसिंग होता है जिसमें कि इनपुट शाफ्ट या ड्राइव शाफ्ट पर एक इम्पेलर और आउटपुट शाफ्ट पर एक रनर लगा होता है। ये fluid coupling जनरली स्टील या स्टेनलेस स्टील के बने होते हैं और इस fluid coupling का ज़्यादातर इस्तेमाल बेल्ट कन्वेयर में किया जाता है। इसके अलावा कंप्रेसर, ड्रायर और सेंट्रीफ्यूज में भी इसका प्रयोग किया जाता है।
तो इस video में हमने जाना कि coupling क्या होते हैं और उनके कितने प्रकार होते हैं। आगे आने वाले वीडियोस में एक एक coupling के बारे में कंप्लीट डिटेल्स की video बनाएंगे, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। और इस video में बताए गए coupling के बारे में जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो video लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE ज़रूर कर दें। Thank you.